Students, now we are going to solve this question. The question says form an equation. तो हमें एक इक्वेशन फॉर्म करना है। Divide the sum of one fifth of a number and six by seven. तो देखो, क्वेश्चन पढ़ने के बाद हमें पहले एनालाइज करना चाहिए कि हमें किस तरह से इसको करना है। ठीक है, पहली बात तो हमारे पास कोई नंबर नहीं है, तो हम क्या करेंगे, नंबर के लिए एक वेरिएबल ले लेंगे। तो हम लिखेंगे क्या, let the number be x। देखो, ये x लेना जरूरी नहीं है, हम कोई भी वेरिएबल ले सकते हैं। ठीक है, इतना ध्यान में रखना। हम जनरली algebra में x, y, z ऐसे ले लेते हैं, लेकिन हम कुछ भी ले सकते हैं। तुम जो छब्बीस अल्फाबेट्स हैं उनमें से कुछ भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे x लेना जरूरी क्यों है, क्योंकि हमारे पास जो ऑप्शंस हैं यहाँ पे हमारे पास सिर्फ x ही दिया हुआ है, तो हमें यहाँ पे कंसीडर करना पड़ेगा नंबर को x। अगर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता तो हम कुछ भी वेरिएबल ले सकते थे। ठीक है, तो अभी देखो हम इसको ब्रेक डाउन करेंगे। Divide the sum of one fifth of a number and six. Sum of one fifth of a number, तो अगर नंबर x हो गया तो one fifth one fifth of the number is equal to x by five, है ना, वन फिफ्थ। ठीक है, अच्छा, फिर sum of one fifth of a number and six, मतलब वन फिफ्थ ऑफ नंबर मिल गया, उसके साथ किसको हमें सम करना है, सिक्स को। तो क्या हो जाएगा, x by five, ये हो गया one fifth of number plus six. ठीक है, sum of one fifth of a number and six, ये हमें मिल गया। Divide the sum of one fifth of a number and six by seven, मतलब इसको हमें सेवन के साथ डिवाइड करना पड़ेगा। तो पहली बात है, ये एक बाइनोमियल है x by five plus six, तो अगर हमें इस बाइनोमियल को किसी के साथ डिवाइड करना है तो हमें उसको ब्रैकेट में रखना पड़ेगा। ठीक है, फिर डिवाइडेड बाय सेवन बोला है, तो ये रहा हमारा आंसर। तो चलो देखते हैं कौन सा ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करता है। देखो, पहला ही ऑप्शन उसको सेटिस्फाई कर रहा है, six plus x by five divided by seven. हम x by five plus six लिखें या six plus x by five लिखें, दोनों सेम है, क्योंकि हमको पता है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या कहता है, a plus b is equal to b plus a। तो हमें इसके सीक्वेंस को चेंज करने की इजाजत है। तो ये देखो ये आंसर सही है। अभी देखो यहाँ पे क्यों नहीं होगा, पहली बात हम ऑप्शन को देख के हमें समझ में आ जाना चाहिए कि ये दोनों रॉन्ग आंसर्स हैं, क्योंकि यहाँ पे डिवाइडेड बाय टेन है, यहाँ पे डिवाइडेड बाय नाइन है, तो ये दोनों तो रॉन्ग है क्योंकि हमको बोला है डिवाइड बाय सेवन, तो ये रॉन्ग है। उसके बाद बच गया क्या, ऑप्शन ए और ऑप्शन ऑप्शन सी। यहाँ पे देखो यहाँ पे तो एट है जो क्वेश्चन में कहीं पे भी नहीं है, तो ये भी रॉन्ग है। लेकिन हमारा एक्चुअल सॉल्यूशन क्या है, ऑप्शन ए। तो देखो अगर हमें कॉन्सेप्ट पता है तो हम देख के भी आंसर बता सकते हैं, हमको ये करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि किस तरह से हम एक इक्वेशन को फॉर्म करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन ए। ठीक है।